को method of substitution से करते हैं हम लोग तो method of substitution से जब attempt करने जाते हैं तो आपको सबसे पड़ी समस्या होती है कि हम लोग यहाँ पे क्या substitute करें और किसको substitute करें तो समस्या तो दिखनी चाहिए कि यहाँ under root है तो under root को पहले आप focus करिए कि under root किसी तरह से हट जाए तो अगर मालिज ये x को हम क्या कर लेते हैं, t square प्लेस कर लेते हैं, तो under root तो हड जाएगा, क्या हो जाएगा, ये t आ जाएगा, ठीक है, तो देखते हैं, प्रोसीड करते हैं हम लोग, तो x का one differentiation, dx equals to 2t dt हो गया, अब convert करिए, तो इसका मतलब dx को आप क्या लिख दोगे, dx could be retain ऐसे, 2t dt, 2t dt, और नीचे क्या हो जाएगा, x को आप क्या लिख होगे, t square, और आपका ये क्या है, root, x को t लिख दोगे हैं, अब यहाँ से t common कर गे, cancel कर दीजिए, क्या हो जाएगा, that comes out to be, यहाँ t common कर लेते हैं हम लोग, तो यहाँ जाएगा, t minus 1, और उपर हो जाएग 1, 2t dt, यह tt क्या हो गया आपका, cancel हो गया, 2 constant है, बाहर कर लेजिए, है ना, तो क्या जाएगा आपका, that become 2 integral of 1 by, question अपने आप आगे बढ़ता रहेगा है, रास्तिय आपको दिखते रहेंगे, बस आप चलते जाएगे, यह क्या हो जाएगा, यह standard आपका differentiation है, जो log का derivative, log t minus 1 का derivative है, तो क्या लिख देंगे इसका, log of, क्या हो जाएगा आपका, mod of t minus 1 plus c, लेकिन answer तो यहाँ छोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि t हमारा dummy variable है, किसी का u हो सकता है, किसी का v हो सकता है, ठीक है, तो t क्या था हमारा, t यहाँ से under root x है, तो log of mod of under root x minus 1 plus c, that is your answer.